Hello everyone, today I am going to take a very serious issue and I think it is the common issue for everyone. I am making this video on the demands of my students because they are demanding again and again to make a video on this issue because their study is getting interrupted because of this issue. So, in the past classes, the live classes are running, students are demanding again and again. Sir, please make a video on this issue. because our study is getting interrupted and we are not able to concentrate, we are frustrated, we are getting frustrated, so our study is bad. Please, sir, give us a solution to how to get out of this situation. The issues of students are related, so, here I have the name of the list, the maximum people's mind in the picture start, which starts in mind, our own issues will be like, we will be looking at the issues, which we have to do, which we are trying to do, which we have to do, which we have to do. So, I am going to give you a solution, which we have to do, which we have to do. है जो स्टुडेंट्स के अगर्प में बात करें मोस्ट लिए तो बोले हैं कि रिलेटिव और जो नेबर्स है यानि रिस्तेदर और पड़ोसी है उन्हीं के करने प्रोग्लम आ रही है बार बार ताने दे रहे हैं तो हमारी स्टेड़ी फे फोकस नहीं हो पा रहा लेकिन कोई दिक्धेशची करें लेकिन की तो खुदाए लेकिन आपको बताओ आपको रिष् या फैमिली मेंबर्स जो आपके हैं वो कभी नहीं चाहते हैं कि हमारा बच्चा कामयाब ना हो वो हमेसा आपकी कामयाबी देखना चाहते हैं तो उनका जो रिजन है वो कुछ अलग रिजन होता है ठीक है जो मैं आपको बाद में एक्स्प्लेन करूंगा कि क्या-क्या उनके सकते हैं क्यों बेघ्यकारwel करना स्टारट करदें सरक्स्टेंस बन जाती है इसको उनका मैं Lambda ठर्श करना क्ये ह। ठहले बात करके हैं तो पहले बचाहते हैं जो तो यहां पर अपने बात करें तो पहले मैं आपको बता दूँ जो रिष्टेदार होते हैं वो रिष्टेदार होते हैं ठीक है यह नाम ही ऐसा है तो रिष्टेदार जो होते हैं आपको ऐसे गवराने की जूरत नहीं है टेंशन लेने की जूरत नहीं है कि हमारे रिष्टेद जो रिष्टेदार है वो उसी के साथ ऐसा ही बिएव करते हैं चाहे वो व्यक्ति कितना ही महान हो अगर एक्जामपल की वह में मैं बात करूँ तो I think कलाम जी जो है जो इतने महान है उनके रिष्टेदार भी जो है वो ऐसे ही होंगे तो इसके लिए आपको टैंसन और करने की कोई जुरुत नहीं है अब बात आती है students बोलते हैं कि sir इनकी thinking को कैसे change करें रिष्टेदार होगी तो देखो उनकी जो रिष्टेदार पड़ोस है उनकी thinking आप change नहीं कर सकते इनको वरदान मिला होता है seriously तो आप इनकी thinking को बिल्कुल भी change नहीं कर सकते आपको अगर success होना है तो अपना way of thinking change करना पड़ेगा और वो मैं बताऊंगा आपको अपना way of thinking कैसे change करना है solution की form में देखो एक चीज ध्यान रगना एक कुता है मान लो तो कुता जो होता है वो क्या होता है मोले के अंदर भूंकता है ये practical भी देखा होगा आप लोगों ने पूरे मोले वाल हैं तो भी वो कुता बागते बागते भी बॉंकता है चुप नहीं होता रिष्टेदार क्या सुरी जो मोले वाले हैं वह वापिस आकर सोज हैं अराम से चैन से तो वह वह कुता से वापिस आकर फिर से बॉंकना start कर देते तो क्या करोंगे आप लोग उस कुते के साथ में उ सबी बोलने में अच्छा लगता है लेकिन एक तो उसका भी मैस्ट होता है कीसे उसको ڈील करना है आपको बता हमा तो यहां के आपने रिष्ठथेदारों के बात करें तो अपने Two TWO Phase में लेकर चलेंगे एक phase सक्सेश से पहले नंके विःवियर केसा होता है और दूसरा सक्सेश के बाद विःवियर केसा होत शाद है कि यहां पे दोनों बाते साथ में लगकर चलेंगे और साथ ही साथ अपने हर एक स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज बता दूँ जो रिष्टेदार होते हैं वह आप ऐसे मान लो वह भगवान का दिया हुआ एक वर्दान है बहुत सारे लोग इसे अभिशाप भी मानते हैं जो नेगिटिव होते हैं जो इसके कारण बैक होते हैं सक्सेस से दूर ज विष्टेदार होते हैं वह कोशिस तो करते हैं आपकी टाइम खींचने की ताकि आप सक्सेस ना हो पाओ आपको गिरा पाएं वह ठीक है आपकी ग्रोथ को रोक पाएं लेकिर रियल में अगर आप डेफ्ट में सोचो तो वह एक मोटिवेटर का काम करते हैं आप लोगों के लेकिन थोड़े टाइम बाद अपने कुछ किया नहीं अपनों ने तो थोड़ी सी छोटी सी घुशी में अपनी खुश हो जाते हैं उस पॉइंट भी बड़े काम आते हैं क्योंकि वहां पर आपको कोई टार्गेट नहीं दिखता तो यह आपको एक टार्गेट देते हैं यह क्या करते हैं आपकी टांग घिंजते हैं आपकी बुराई करते हैं तो आपको एक टार्गेट मिलता है क्या कि इसको कुछ ना कुछ करके दिखाना है तो इस तरीके से वह आपके लिए मोटिवेशन का काम करते हैं अगर आप डेप्थ में सोचो तो आप खुद खुद क वो खुद का नुक्सान करोगे और उसमें वो success भी हो जाते हैं जो उनका real में जो purpose था वो उनका fulfill हो जाता है लेकिन आप अगर depth में जाकर इसको positive way में सोचो तो वो आपके लिए एक positivity का काम करते हैं समझ में आई चीज़ तो इस तरीके से वो क्या करते हैं work करते हैं यहाँ प आपके पर्डोशी बगेरा होते हैं वो घर पे आते हैं आपके parents के पास में और आकर बोलते हैं कि आपके बैटे या बैटी का selection हो गया तो बोलेंगे नहीं हुआ अभी तक नहीं हुआ तो बोलेंगे कि भाई फिश सेलेक्शन हो क्यों नहीं रहा इतने time में तो कितना time तो ह हो गया आपके बैटे को या बैटी को त्यारी करते हुए तो आप बोलो कि study तो पूरे दिन करते हैं पढ़ते तो पूरे दिन हैं पता नहीं सेलेक्शन क्यों नहीं हो रहा तो वो बोलेंगे एक चीज़ आपको बताएं हम भूरा मतमानना इस बात का आपको विश्वास है क आपका बेटा या बेटी जो है वो study कर भी रहे हैं गया कहीं ऐसा तो नहीं आपको बेवकूफ बना रहे हैं हाँ mostly parents मतलब इस बात को ignore कर देते हैं लेकिन कई बार क्या होता है कि जब ज़्यादा time हो जाए तो क्या होता है कि वो इस बात को दिल पे भी ले ले लेते हैं और बता लगा है कमरे में आप बढ़ाई कर रहे हो तब वो ऐसे दीरे ले क्या करेंगे आपके परिवारवादों से बाते करें थोड़ा सा तेज भी बोले हैं उसके साथ में ताकि आपको सुना ही दे और आप क्या करते हो वहां पर जैसे मान लीजी paper वगरा कर रहे हो मोक टेस ब conceived, बहुत लेकिन कन आपके उस साइड होते है क्योंकि जब यह ओव्यस सी बात फॉब सन की अगर आपको Aberdee करेगा तो इस आपका ध्रा का पूरा वहां पर रहता है और जैसे वह ऐसी बाते करते हैं तो आपके MIND में आता है गुस्सा कळा पढ़ना स्टर्ट्ट करते हैं अब मैं पूरा तगड़े वाला पड़ूंगा वो तो ठीक अची चीज है लेकिन क्या होता है कि गुस्सा आता फ्रस्ट्रेसन आता है दिमाग वहां पे फिर डाइवर्ट हो जाता है पेपर में ध्यान नहीं लगता फिर वह इसको क्या गड़ा बंद गर देते हैं कि आप छोड़ने बड़ेंगे दिमाग खराब गर दिया फिर यह जो चीज होती वह कम से कम आपके दो तीन दिन हो सकता है ज्यादा भी खराब कर देती है यह जीज और आपको पता है इस कॉंप हुसना हैन्दर से हसना है कि यह इसको यह नहीं पता कि मतलो कल को मैं क्या अकरने वाला हूं वह करने वाला हूं वह फिर नहीं पता मन में ऐसको सब्सक्राइं अरश vazgoon soHein deep गोभोई कुष्ण होना का जिनन हो जाईगा फिर आपको आत्मा को शानती के लिए आत्मा को शानती दें दे जले जाड़बुकल राइसा द्माख़ सbira की रहा है इस तरीके से आपको क्या करना है वहां सोचना और खुद को 2 करना है कि ऐसा धमाखा करूंगा कि इनकी अंखें फटि की फटि रहे जाएगी इस तरीके से आपको सोचने समझ में आप लोगों के और जब क्या होता है कि आप success हो जाते हो students की form में अगर आपकी job लग जाती है उसके बाद में वो same के same relative वो क्या करते है उनका way of thinking क्या हो जाता है change way of speaking thinking change नहीं होता sorry way of speaking उनका क्या हो जाता है change हो जाता है मतलब बिल्कुल अलग way में बोलना वो start कर देते हैं job से पहले वो आपको भी ताने देंगे क्या की job नहीं लेगे अब तक क्यूं फालत में time waste कर रहा है क्यूं घरवालों को पैसे प्रवाल को private job पकड़ ले कोई छोटी मोटी कोई पांदर जार मिल जाएंगी काम चल जाए घर चल जाएगा तेरा अच्छे से क्यूं time अपना खराब कर रहा है क्यूं खोटी कर रहा है तो इस तरीक से वह आपको बोजर दिल पर लगती है और ज्यादा दिल पर लगती है जब किसी function वगेरा में सब के सामने भाइचांस बोल दे तो हालत और भी क्यूंकि क यह बंदा जोब लग जाए यह लग जोब मतलब लोकल है में बोले इसका डोड़ आगया जोब लगने आगा इस तरीके से क्या करते हैं बात करते हैं और जिस दिन जोब लग जाती उसके बाद वहीं बंदे बोलते हैं सेम की सेम वर्डिंग कि पेपर जो फाइट करना या को कि वगरा करना है इतना इसी नहीं नहीं होता लेकिन यह बंदा था जो स्ण ले यह रेक्शन ले इसा कर सकता यहां मनलब स्छक हो गया और कुछिब्य होता तो नहीं हो पाता इसका थो मैं बच्पन से ऑले से यह तो कर गया है इस तरीके से होता है मतलब चापनूसी स्टार्ट आपकी चापनूसी करेंगे हां पीड़ बीचे आपकी बुराई चलेगी और कई बार क्या होता है कि क्योंकि रिष्टेदार है कि वह फ्रस्ट्रेसन उन्हें इतना ज्यादा कि खुद से कुछ करने ही पाते आपकी ग्रोफ देखकर इतना ज्यादा फ्रस्ट्रेसन उनके अंदर आजाता है कि वह क्या करते हैं फिर आप जब सक्सेस होगे तो आपका माइंड डाइवर्ट करने गोस्टिस करते हैं लड़ाई बगेरा करते हैं या इस्यूज क्रिएट करते हैं आपकी फैमिली बगेर लेकिन जो सेर होता है वो सिर्फ एक बार दाड़ता है और जब सेर दाड़ता है तो कुट्टे सरे शांत हो जाते हैं यह चीज हमेंसा आप लोग है ध्यान में रखना तो दाड़ने का मतलब यह नहीं है कि आप लट लेकर चले गए कि चलो लट उडा लेते हैं चलते हैं ही हुए आप लोगों उनको तगड़ तगड़ जटगे देने अपने आप मर जाएंगे तो यह चीज ध्यान रखना और यह पॉइंट तो मैं बार बार आपको बोलूँगा हमेसा ध्यान रखना कि आपकी सक्सेस भी होगे उसके बाद भी अगर रिलेटिव आपके आपकी तांग खींचना अगर बंद कर दें इसका मतलब कुछ ना कुछ गडबड है आप साइट रेक पर नहीं जा रहे और जैसे ही फिर आपको क्या करना है कि कहीं मेरे में कमी तो नहीं है अपनी कमियां डून नहीं है और जैसे ही आपको कमी मिल जाए उस पर वौक करके आप ग् है अब सही है बिल्कुल सही ट्रेक पर जाए मतलब अब ग्रोथ कर रहा हूं तो आपको अगर बाइचास क्योंकि पता नहीं लगता कि अपने सही डायरेक्शन में जारें कि नहीं जारें तो यह काम भी यह भूमी का भी कौन निवाते हैं आपके रिस्तेदार निवाते हैं निवाथ पताते हैं आपको कि आप गलत हो यह सभी डायरेक्शन में जा रहे है यहा गलत डायरेक्शन इन तो इस तरीके से आपको क्या करना अपने बाप इस तरीके से सोचते हो आपे ऑप तिंकिंग ठेंज गरना है पॉजिटीव अब जो यहां पर critical issue बनता है वो बनता है खुद के family members का कि कई बार क्या होते हैं यह करतूत्य सारी रिस्तेदारों परोशियों की होती है वो क्या करते हैं आपका बच्चा यह होता है maximum job से पहले ही होता है कि यह slack नहीं हो रहा इतना time हो गया तो घरवालों के mind में भी थोड़ समझ जाओगे हैं जो grammy and previous से होते हैं या मतलब जरूरी निया सारे यह से हो grammy and previous वाले और यह भी मैं बोलता हूं कि सारे रिस्तेदारी आपके ऐसे हो कुछ रिस्तेदार बहुत अच्छे होते हैं जो आपको real में बहुत ज्यादा support करते हैं समझे हैं निचीजे लेकि maximum कि इतना टफ होता है तब आप खुद समझ जाओगे तो उनके माइनड में इस लिए यह चीजें आती है अभ उनको आपको क्या करना है आप लोगोंने क्या करना है उनको मैनेज करने के लिए आपको वे ओफ थिंकिंग चेंज करने उनकी सोथ चेंज करने थे उनको से वाकिफ करवाना है और करना क्या है वो solution में आपको बताता हूं कि कभी आप जैसे माली जी मूड उनका अच्छा हुआ आज उनका मूड अच्छा है या खाना खाने के वाद थोड़ा रिलक्स करते हूं आप बोलना कि मुझे ममी पापा या जो परिवार वाले उनको बोलना कि आपको पता है कि बेरोजगार इतने बड़ी हुई है आप मोले में देखो कहीं पर भी देखो तो जितने भी बहुत सारे आप देखोगे स्टुडेंट्स वगरा जितने ग्रेजिए जो हैं उनमें से मैक्सिम बेरोजगार गूम रहे हैं तो मतलब क्या है कि इतने लोग बेरोजगार और सारे फॉम फिल करते हैं मालोग कॉमप्रसन बहुत टफ है वेकेंसी इतनी ज्यादा नहीं है ठीक है वो चीज़ बताओ पहले तो इनको उसके बाद ये वेकेंसी की वह में जैसे कोई एक्जामपल अपने ले एक्जाम का तो जिस एक्जाम की आप त्यारी अपने इसकी बात करें एक जो आपका जैए का उसकी 5,000 के राउंड वेकेंसी है और 10,000 प्लस स्टुडेंट्स है तो आप 10 लागगी बोलो तो अपने बात करें एक सीट पे 200 स्टुडेंट्स हो गई तो आप उनको ऐसे बताओ कि एक सीट पे 200 स्टुडेंट्स फाइट कर लेकिन 200 बैठना चाहते हैं तो उनमें आना इतना इजी नहीं है और अज के टाइम ही इतना ओर दूसरी बात मेरे तो वैसे भी क्या हो रहा है कि जैसे ये चीजें चल रही है प्रोग्लम से रही है तो उसके कार्य यह है कि मेरा धिमाग डा Vaiर में और और जो अगर बात करें और भी ऐसे होंगे इनका मैंड डाइवचण हो रहे हैं जैसे जिस मुझे इतना पढ़ाया लिखाया नहीं होता और seriously अगर आपके parents आपका बुरा चाहते तो इतना आपको पढ़ाते लिखाते नहीं बस circumstance एक तो रिलेटिव पढ़ोशियों ने रिष्टेदारों ने ऐसी बना दी दूसरा मतलब situation ऐसी बनी हुई है कि मेहनद आप पर पैसे लगा रहे हैं तो कमाई पैसे कमाना इतना easy नहीं होता तो बड़ा time हो गया तो उमको frustration आने लग जाती है तो वो चीज़ हैं तो आप उनको यह बोलना कि आपने मुझे इतना मतलब लायक बनाया यह एसान बहुत बड़ा जो कभी नहीं आप जो कुछ हूँ मैं वो आपके काणो कल को जो हूँगा वो भी आपके काणो सबसे बड़ा एसान तो आपके parents का यह है कि उन्होंने आपक उससे बड़ा कोई आइसान नहीं और वो कभी कोई नहीं चुका सकता यह reality है अगर वो आपको इस दुनिया में लाते ही नहीं तो आपका कोई existence ही नहीं होता आप कुछ करने वाले भी नहीं होते कुछ कर भी नहीं सकते सबसे बड़ा आइसान तो यह होता है तो उनको negative way में मतले ना कि हमारे parents यह हमारे दुस्मन बने वे क्योंकि बच्चे सोच लेते हैं कि इतनी maturity नहीं है इसलिए और जैसे situation चले है उसके coding तो उनको आप ऐसे बोलो कि already frustration है already tension है हमारा exam clear नहीं हो पा रहा तो इसके कारण देखो आपको tension है हम हमें पता है हमारे future के आपको बोज़ जड़ा frustration आता है लेकिन उस फ्रॉस्ट्रेसन उस negativity को हम एक तरीके से positivity में convert करते हैं आपको बोलना है अपने parents को यह चीज कैसे convert करते हैं हम सिरफ आपको देखकर motivation लेते हैं आपको अपना motivation मानते हैं आपके चेहरे को देखकर हम यह सोचते हैं कि हमारे parents के लिए हमें कुछ करना है इनको समाज में respect दिलवानी है क्योंकि कल को मेरा selection आप सोच कर देखो कल को मेरा selection हो जाए तो सबसे जदर respect आपकी होगी relative relation में आपकी सबसे जदर respect पड़ोसी आपकी respect करेंगे मेरी बढ़ाई करेंगे तो उससे आपकी बढ़ाई होगी आपका सीना चूड़ा होगा ठीक है तो वो चीज़ है आप सोच कर देखो और अगर नहीं हुआ selection तो उसके बाद में survival भी नहीं हो पाएगा आगया आने वाले टाइम में अपना ही लोस है अपनी पूरे परिवार का लोस है और success हुए तो अपना सब का क्या है अपनी सब की growth है मतलब आपको respect मुझे respect हर किसी को अपने पूरी family को respect मिलेगी तो कितना plus point है तो इस way में मैं सोच कर कि मैं आप लोगों को कुछ आप लोगों के लिए करूं मैं negative होता हूं कही बार मेरे mind में आता हूं quit कर दे छोड़ दे पढ़ाई वगेरा कोई मतलब नहीं है कुछ होना तो है को private job कर लिया कुछ भ हर बार charge करते हो, बिना बोले charge करते हो आप लोग क्योंकि आपका चेहरा देकर मैं charge होता हूं और जब आप लोग ही मेरा साथ छोड़ दोगे और आप लोग मेरे साथ ऐसा करने लग जाओगे तो फिर कहीं का नहीं रहा, जो मेरा motivation है वही नहीं रहा, तो फिर मैं क्या रहा, मेरा क्या होगा मैं तो खतम हो जाओँगा कोई मतलब भी नहीं है फिर मैं कुछ नहीं कर सकता मैं कितना ही मुझे चीज़ें आती हूए मैं कभी स्थेलेक्सिन नहीं ले पाऊँगा मुझे कुछ नहीं जिए कि मुझे शिर्फ आप लोगों का स्पोर्ट चीए आप लोग मुझे स्पोर्ट कर लो आप लोग मेरे साथ रहो मैं पूरी दुनिया जीत सकता हूं यह मेरे अंदर आउटपुट देकर रहूंगा एक शांदर वाली growth success लेकर रहूंगा अगर आप लोगों का साथ है बिना आपके मैं कुछ नहीं हूं इतना अपने parents को बोल देना 100% guarantee है किसी के कोई भी ऐसा parent नहीं होगा जो मतलब अपने बच्चों के लिए इन बातों को सुनकर emotional ना हूँ और यह reality भी है तो आप बोलना उनको कि हम आपको दिन रात पढ़ते हैं दिखाई देते हैं नहीं देखते हैं यहां पर आवारा तो नहीं गुम रहे हैं तो इसलिए बस आप थोड़ा सा और sport कर दो अब थ दुनिया आपके लिए कुछ भी बोले अगर आपके घरवाले आपके साथ में हैं तो आपको कभी negativity नहीं आएगी चाहे लोग कुछ भी बोले उनसे अपनों को कोई फरग नहीं पढ़ने वाला चाहे relative कुछ बोले पड़ोसी कुछ बोले आपके घरवाले अगर आपके साथ करना है कैसा अंडल करना है और घरवालों को ऑने का थे कम लिए अज़ेब्वों को बता देता हैं उच्छोड़ो को मेंने करना को इस तरह आप प्लुप करो फॉकस करो फाल्तों की चीजें छूड़ो उन्पे ध्यान दि hakkरो यही समझो कुता भॉंक रहा है और एक चीज हमें सा ध्यान रगना अगर वह रिलेटिव वगिर आपके लिए कुछ बोल रहे हैं आपकी टांगे घीज रहे हैं इसका मतला आप में कुछ ना कुछ बात है उनको डर है कि यह काम्याब हो जाएगा किसे ना किसे करके इसको रोक प्रकाट हैं तो खुछ हो जाये करो जितना ज़यादा पीछे पढ़े हैं इतना ही ज़या तेलेंड है आप उतनी ज़यादा सक्सेस प्राप्त करें इसलिए वह सब्सक्राइब कर रहे हैं जल रहे हैं यह ज़ब अब तो यह सारी बाते मायिंड में जो मैंने आपको बताया है इन सब को माइंड में लेकर फिर से शुरू हो जाओ एक शांदा एंतुसियेजम के साथ और अपनी फोकस करो और जटके दो और काम्याब होकर उनको जवाब दो अर्जुन बनो अर्जुन टारगेट रखो उनको अर्जुन को चिडिया क्या है और कहीं आपका ध्यान नहीं जाना चीए आपका ध्यान सिर्फ होना चीए किस पे अपने टारगेट पे फालतों चीजों को एगनोर करते चलो आपको काम्याबी से कोई नहीं रो सकता हंड्रेड परसेंट गारंटी है क्लिए आप लोगों को होगा अगर आप अपना हंड्रेड परसेंट इंपूट दोगी और जितने भी सॉलीशन में आपको बता है मैं उसुलीशन को यूज़ करना हंड्रेड परसेंट गारंटी आपको आगे से कोई इस्यू नहीं होने वाला ठीक है क्लियर है ओके ओल दा बेस्ट